जय माता दी। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों ये राशिफल है मार्च 2022 का कुंभ राशि के लिए। जी हाँ, कुंभ राशि का मार्च 2022 का राशिफल। चलिए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं मार्च महीने की कुछ अहम बातें शॉर्ट में, उसके बाद में उसके बाद में विस्तार से आपके जीवन के एक एक क्षेत्र के बारे में आपको राशिफल बताया जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। कुंभ राशि के जातकों के लिए ये माह शुभ परिणाम लेकर आएगा। जी हाँ, ये मंथ आपके लिए काफी शुभ रहने वाला है। नौकरी करने वाले लोगों के लिए ये वक्त आत्मविश्वास और ताकत का एहसास कराएगा। जी हाँ, दशम भाव में केतु की उपस्थिति और आपकी राशि में सूर्य, गुरु और बुध की युति, ये आपके लिए बहुत बढ़िया रहने वाली है। इस महीने आपके कारोबार का विस्तार होगा। कई जातकों के लिए सरकारी नौकरी में अच्छी सफलता के योग आने वाले हैं। दोस्तों, इस महीने स्टूडेंट्स को भी मनोवांछित सफलता मिल सकती है, क्योंकि क्योंकि आपके पंचम भाव के स्वामी बुध प्रथम भाव में बृहस्पति और सूर्य के साथ रहने वाले हैं। दोस्तों, घर परिवार में आमतौर पर इस महीने शांति रहने वाली है, क्योंकि द्वितीय भाव के स्वामी बृहस्पति लग्न में रहेंगे। पुराने विवाद का निपटारा इस महीने आप कर सके तो कर ले, हो सकता है। पंचम भाव के स्वामी बुध आपकी राशि में बृहस्पति के साथ रहने वाले हैं, इसलिए आपकी लव लाइफ अच्छी होने वाली है। धन और लाभ के स्वामी बृहस्पति आपके प्रथम भाव में विराजमान है, इसलिए पैतृक संपत्ति प्राप्त होने का योग है। स्वास्थ्य के मामले में भी आपको अच्छी खबर इस महीने मिल सकती है। छठे भाव पर शनि, शुक्र और मंगल ग्रह की पूर्ण दृष्टि होने से किसी बड़े रोग से मुक्ति मिलेगी। जी हाँ, मार्च का ये महीना आपके जीवन के लिए कैसा रहेगा और परिवार, करियर, स्वास्थ्य, प्रेम आदि क्षेत्रों के लिए आपके लिए कैसा रहने वाला है, ये हम आगे एक एक करके जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं आपके कार्य क्षेत्र के बारे में, आपके प्रोफेशनल लाइफ के बारे में। कुंभ राशि के लिए करियर की दृष्टिकोण से अगर बात की जाए तो ये मंथ बहुत ही अच्छा साबित होगा। दशम भाव में केतु की उपस्थिति और आपकी राशि में सूर्य, गुरु और बुध की युति होने वाली है। इस वजह से कार्य क्षेत्र में आपको ताकत का एहसास होगा। आत्मविश्वास के साथ खुद में हिम्मत पाएंगे, मन में उत्साह बढ़ेगा। नौकरी पेशा लोगों की दफ्तर में साख जमने वाली है और इस दौरान उनके प्रमोशन की भी खबर आ सकती है।
आपके लिए किसी नए जॉब का भी ऑफर इस समय में आ सकता है। नौकरी की तलाश कर रहे जातकों को सफलता मिलने की पूरी संभावना इस महीने बने रहेगी। दोस्तों, कुंभ राशि के जातकों के लिए यह वक्त समझदारी से कार्य करने वाला रहेगा। सोच समझकर कदम बढ़ाए और चौकस रहे। आपकी कामयाबी की वजह से कार्यक्षेत्र में कुछ लोगों को आपसे जलन भी हो सकती है। जी हाँ, माह में उत्तरार्ध में धन भाव में सूर्य के आने से कुंभ राशि के जातकों को सरकारी नौकरी में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। जी हाँ, माह के उत्तरार्ध में अगर आप अरसे से नौकरी के लिए प्रयासरत है तो इस वक्त आपको सफलता मिल सकती है। कारोबार करने वाले जातकों के लिए भी सफलता का द्वार खुला रहेगा। सप्तम भाव पर बृहस्पति और सूर्य बुध की पूर्ण दृष्टि होने से कारोबार और व्यापार में बड़ी सफलता के योग बन रहे हैं। आप नया कारोबार इस महीने शुरू कर सकते हैं। आपका व्यापार भी नए इलाकों में फैल सकता है। कुछ जातक इस वक्त अपने कारोबार या व्यापार में निवेश भी कर सकते हैं। आपको सलाह दी जाती है कि अनुभवी लोगों से परामर्श अवश्य लें। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं आपकी आर्थिक स्थिति, आपकी फाइनेंशियल पोजीशन इस महीने में कैसे रहने वाली है। कुंभ राशि के जातकों के लिए आर्थिक दृष्टिकोण से समय अच्छा दिख रहा है। धन और लाभ के स्वामी बृहस्पति आपके प्रथम भाव में विराजमान है, यानी द्वितीय भाव और एकादश भाव के स्वामी बृहस्पति लग्न में विराजमान होकर सूर्य और बुध से संयुक्त होंगे। ग्रहों का ये योग आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत करेगा। जी हाँ, आपको पैतृक संपत्ति से लाभ मिलेगा। आप पैतृक संपत्ति का इस्तेमाल अपने कारोबार में कर पाएंगे। इस वक्त आपके कारोबार और व्यापार में वृद्धि होगी। जी हाँ, आपका कारोबार बढ़ सकता है। आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे। रुका हुआ धन वापस मिलने के पूरे संकेत बन रहे हैं। अगर आप शेयर बाजार में निवेश करते हैं तो इस वक्त सावधान रहना जरूरी होगा। सोच समझकर ही निवेश करें। इस वक्त बेवजह खर्चे बढ़ सकते हैं, इसलिए आपको खर्चे करने के वक्त सतर्क रहना जरूरी होगा। माह के उत्तरार्ध में सरकारी क्षेत्र में आर्थिक लाभ होगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी आमदनी का नया रास्ता खुल सकता है। अगर खर्च पर नियंत्रण रखें तो बचत कर पाने में आप सफल रहेंगे। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं इस महीने में, मार्च महीने में आपका स्वास्थ्य कैसा रहने वाला है, आपकी हेल्थ कैसे रहेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से यह वक्त कुंभ राशि वालों के लिए मध्यम रहेगा। छठे भाव पर शनि, शुक्र और मंगल ग्रह की पूर्ण दृष्टि होने से आपको फायदा होगा। इस वक्त आप किसी बड़े रोग से निजात पा सकते हैं। अगर आपको कोई छोटी मोटी तकलीफ है तो ज्यादा ध्यान ना दें, क्योंकि मानसिक तनाव बढ़ सकता है। जितना हो सके अपने आप को कार्य में व्यस्त रखें।
यदि आपको कोई पुरानी बीमारी परेशान कर रही है तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लेना आपके लिए जरूरी रहेगा। इससे बीमारी में सुधार आना शुरू हो जाएगा। स्वस्थ जीवन शैली अपनाएं और पौष्टिक भोजन के साथ नियमित व्यायाम की आदत डालें। सुबह की सैर से भी आप मानसिक तनाव से निजात पा सकते हैं। मौसम के असर को गंभीरता से लेना आपको कई छोटी-मोटी बीमारियों से बचा सकता है। परिवार के दूसरे सदस्यों को भी स्वास्थ्य के प्रति गंभीर रहने के लिए प्रेरित जरूर करें। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं आपका प्रेम जीवन, आपका वैवाहिक जीवन यानी आपकी लव लाइफ और मैरिड लाइफ इस मंथ में यानी मार्च महीने में, मार्च 2022 में कैसे रहने वाली है। प्रेम संबंधी मामलों में कुंभ राशि के लिए समय अच्छा रहेगा। पंचम भाव के स्वामी बुध आपके प्रथम भाव में बृहस्पति के साथ रहने वाले हैं। जी हाँ, इसकी वजह से साथी के साथ चल रहा मनमुटाव खत्म हो सकता है। इस वक्त एक दूसरे के प्रति प्रेम बढ़ेगा, रिश्ते और मजबूती के ओर बढ़ते हुए दिखेंगे और एक दूसरे के प्रति आत्मविश्वास भी बढ़ता हुआ दिखेगा। पंचम भाव पर बृहस्पति की पूर्ण दृष्टि होने से आप प्रेम को विवाह में बदलने के लिए तैयार रहेंगे। आपके फैसले में लवमेट की रजामंदी मिल सकती है। अगर आपका प्रेम नया है तो कुछ बाधा नजर आ सकती है। रिश्ते में आगे बढ़ने में कुछ हिचक जरूर रहेगी। इस वक्त एक दूसरे को समझने की कोशिश जरूर करें। महीने के उत्तरार्ध में आप नया कदम उठा सकते हैं। विवाह की दिशा में जाने के लिए आप खुद को मजबूत कर सकते हैं। कुंभ राशि के जातकों का दाम्पत्य जीवन सुखमय होगा। पति पत्नी के बीच सुखद तालमेल बना रहेगा। एक साथ ज्यादा समय बिताएंगे और प्यार में भी ताजगी नजर आएगी। एक दूसरे के प्रति निष्ठा और विश्वास बढ़ता हुआ नजर आएगा। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं आपका पारिवारिक जीवन, आपकी फैमिली लाइफ मार्च 2022 में कैसे रहने वाली है। दोस्तों, कुंभ राशि के जातकों का पारिवारिक जीवन इस दौरान बहुत ही अच्छा रहने वाला है। द्वितीय भाव के स्वामी बृहस्पति आपकी राशि में उपस्थित होने से आपको फायदा होगा। आपको घर परिवार का सुख मिलेगा। घर के सदस्यों का पूरा सहयोग मिलेगा। पहले से चल रही अनबन इस वक्त खत्म हो जाएगी। आपसी सामंजस्य बढ़ेगा और रिश्तों को लेकर समझदारी आएगी। पुराने मनमुटाव भी खत्म हो जाने के आसार है। परिवार में आपकी भूमिका बढ़ेगी और लोग किसी मसले पर आपकी राय को तवज्जो देने वाले हैं। जी हाँ, आपको सलाह दी जाती है कि घर परिवार को एकजुट करने के लिए आपको आगे बढ़कर कदम उठाने होंगे। आप कदम जरूर उठाएं। परिवार के लोगों को वक्त दे और खास तौर पर बुजुर्गों की बात जरूर सुनें। इस वक्त आप परिवार वालों की रजामंदी से घर में कोई आयोजन कर सकते हैं। इसकी वजह से परिवार वालों में अच्छी बॉन्डिंग, मजबूत बॉन्डिंग बनेगी।
इस दौरान भाई बहनों का पूरा सहयोग आपको मिलने वाला है। उनकी मदद से आपके कई काम ठीक हो जाएंगे। कुंभ राशि के जातकों को इस वक्त अपने पिता का भी भरपूर सहयोग मिलने वाला है। चलिए दोस्तों, जानते हैं मार्च 2022 में कुंभ राशि वालों के लिए करने के लिए कुछ उपाय है, यानी कुछ चीजें हैं, अगर आप वो करते हैं तो इस महीने आपके लिए अच्छी रहेगी। इस महीने में मार्च 2022 में शनिदेव के बीज मंत्र का जाप करना आपके लिए अच्छा रह सकता है। शनिवार के दिन शनिदेव को अगर आप सरसों का तेल अर्पित करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। जी हाँ, अगर आप रविवार के दिन गेहूं और गुड़ का दान करते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। बुधवार के दिन गौ माता को साबुत मूंग खिलाना भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, ये बातें, ये उपाय आप जरूर करें। पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।